ऑलरेडी ओजीसी की तरफ से जो भी यहाँ पे केवाईसी का प्रोसेस बताया गया था, पिछली वीडियो में मैंने आधे से ज़्यादा उसको कवर कर लिया है क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो हो जाता। तो उस वीडियो को सबसे पहले आपको देखना है, उस पर लिखा है OGC KYC प्रोसेस, ठीक है, इतना ही लिखा हुआ है, उसको आप देखिए सबसे पहले। उसके बाद इस वीडियो को आप वॉच कीजिए। कुछ लोगों का मेरे पास क्वेश्चन था कि सर केवाईसी एक्सचेंज में करनी पड़ रही है और कॉइन एक्सचेंज में जाएगा, आपने मेटामास्क का एड्रेस लगवा दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सबसे पहले जो एक्सचेंज है उसका केवाईसी कैसे क्या करना है वो हम आपको बता देते हैं। आगे के अपडेट, आगे के जो प्रोसेस हैं उनकी हम आगे चर्चा करेंगे। ये एक्सचेंज का जो एपीके है, जैसे ही आप ओपन करते हैं इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब आपने क्योंकि अकाउंट बना लिया है उस वीडियो के ज़रिए, तो आपको सबसे पहले यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, वेरीफाई केवाईसी करनी पड़ेगी। और ऑलरेडी ओजीसी की टीम है, उनकी तरफ से कहा भी गया है कि आपको केवाईसी करनी है। तो केवाईसी करनी कैसे है वो देखिए, यहाँ पे जैसे ही आप ये वाला जो यहाँ पे शो हो रहा है इसको आप कट करेंगे। कट करने के बाद में इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। हाँ, बहुत सारे दोस्तों का क्वेश्चन था कि सीबीडीसी का एक एक्सचेंज आया था ईएनसी करके, एक तरीके से कुछ भी उससे profit नहीं हुआ, एक्सचेंज बेकार का था। क्या ये भी उसी थर्ड क्वालिटी का एक्सचेंज है? तो सबसे पहले ये अपडेट मैं क्लियर कर देता हूं आपको। इसकी तरफ से आप यहाँ पे देख सकते हैं, न्यूज़ यहाँ पे प्रोवाइड की गई थी कॉइन डेस्क। कॉइन डेस्क अगर आप क्रिप्टो के फील्ड में हैं तो आप सभी जानते होंगे कॉइन डेस्क कितना बड़ा प्लेटफॉर्म है। इनकी तरफ से कहा गया था Hash K group has launch its crypto exchange Hash K global after it was grant granted a licence in Bermuda. देखिए मैं यहाँ पे बता दूं, इनकी तरफ से ये न्यूज़ कवर किया गया था कि हैश के जो ग्रुप है वो यहाँ पे एक एक्सचेंज लॉन्च कर रहा है, क्रिप्टो एक्सचेंज, जिसको हैश के ग्लोबल के नाम से जाना जाएगा। और ये जो एक्सचेंज है इसका लाइसेंस भी यहाँ पे क्या कर दिया गया है, ग्रांट कर दिया गया है। ये आप यहाँ पे देख सकते हैं, इमेज वगैरह यहाँ पे लगाई गई थी, ये नीचे आप और ज़्यादा यहाँ पे जानकारी देख सकते हैं। तो ये तो यहाँ पे क्लियर हो जाता है कि एक्सचेंज थर्ड क्वालिटी का नहीं है, एक्सचेंज जेन्युइन है। ये आप यहाँ पे वेरीफाई पे क्लिक करते हैं, ये जो वेरीफाई वाला आपको ऑप्शन मिलता है वेरीफाई वाला, तो इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ हम क्लियर कर दें, ये जो केवाईसी है वही लोग कर पाएंगे जिनके पास पासपोर्ट है, जिनके पास आईडी कार्ड है, आधार कार्ड, पैन कार्ड या वोटर आईडी, तो आप यहाँ पे अभी केवाईसी नहीं कर पाएंगे। मैंने चैट कर लिया है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। मैं प्रोसेस बता रहा हूँ क्योंकि काफ़ी लोगों के पास ऑलरेडी पासपोर्ट होता है, तो यहाँ पे पासपोर्ट के थ्रू आप केवाईसी कर पाएंगे जिनके पास पासपोर्ट है। अब आपके पास पासपोर्ट नहीं है तो आप परेशान मत होइए, इसका भी अपडेट हम आपको प्रोवाइड करेंगे। यहाँ पे आप देख लीजिए, the following action for need to performance identity verification. तो सिंपल अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस पर आपको क्लिक नहीं करना है। आप अगर केवाईसी करना चाहते हैं तो पर्सनल वेरिफिकेशंस वाला ही ऑप्शन आपका होना चाहिए। ये देखिए वेरीफाई now पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही यहाँ पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है, ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे फिल करना है। ओके वाला ऑप्शन इनेबल हो जाएगा ओटीपी डालते समय।
आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। ये प्रोसेस कंप्लीट हो गया। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे आप देखिए ये आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे यूनाइटेड स्टेट और यहाँ पे अदर। तो इस वाले ऑप्शंस को आपको सेलेक्ट बिल्कुल नहीं करना है, ये वाला ऑप्शंस आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, कंटिन्यू पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपका ऑप्शंस ये देख सकते हैं इनेबल हो जाएगा, क्योंकि जब आप इस पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्लिक कर देते हैं। अब आपके सामने इस तरीके के दो ऑप्शंस आते हैं, पहला आता है आपको डॉक्यूमेंट देना है, दूसरा आपका यहाँ पे सेल्फी देनी है। बस दो स्टेप है, केवाईसी कंप्लीट, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाला जो ऑप्शन है इसमें आपको पासपोर्ट का देना पड़ेगा, क्या इमेज देना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। और ये जो दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे, इस पे आपको क्या देना पड़ेगा, अपना सेल्फी देना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक कर देते हैं। कंटिन्यू पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे इंडिया लिख करके आएगा आपके सामने और यहाँ पे लिख करके आएगा पासपोर्ट, ठीक है। तो यहाँ पे तो और कोई ऑप्शन तो दिया नहीं गया है, ना आईडी कार्ड का दिया गया है और ना ही यहाँ पे आप देखेंगे वोटर आईडी या कोई भी ऑप्शन यहाँ पे नहीं ऐड किया गया है, ठीक है। तो सिंपल आपको क्या करना है, ये जो यहाँ पे एरो दिख रहा है इसी पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे एरो पे, इस तरीके का इंटरफेस, यानी आपको जो पासपोर्ट है उसका आपको इमेज ले लेना है। मैंने आईडी का लिया था, मैंने यहाँ पे कर दिया है, थोड़ा सा हटा दिया है उस इमेज को। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बोल रहा है passport, make sure that all the information on the document is visible and easy to read. यहाँ पे कहा गया है कि जो भी आपका है वो पासपोर्ट होना चाहिए, और जैसे ही आप पासपोर्ट का इमेज वगैरह ले लेंगे तो आपको ये मिलता है यहाँ पे देखिए डॉक्यूमेंट इज रीडेबल। अगर आपकी इमेज सही नहीं आई है तो आप इसके थ्रू रीटेक फोटो कर सकते हैं, अगर आपकी इमेज सही आई है तो डॉक्यूमेंट रीडेबल कर देंगे आप यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आप देखिए मैंने क्योंकि आईडी कार्ड दिया था तो आईडी कार्ड देने के बाद में यहाँ पे क्या लिख करके आया, the uploaded document do not match the country and document type selected, please uploaded document consistent with selections for choose country and type for document I for upload. तो यहाँ पे जो मेरा डॉक्यूमेंट है वो यहाँ पे मैच नहीं कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे पासपोर्ट मांगा गया था, मैंने आईडी कार्ड दिया था, देखा था कि हो रहा है या नहीं हो रहा है। मेरे पास तो पासपोर्ट है नहीं, ठीक है। जिन लोगों के पास है वो अपना यहाँ पे पासपोर्ट से कर सकते हैं। अब आते हैं जिन लोगों के पास पासपोर्ट नहीं है तो उनका क्या अपडेट है उसके रिगार्डिंग चर्चा कर लेते हैं, और साथ ही साथ मैंने वॉलेट लिंक कराया है उसके रिगार्डिंग भी चर्चा कर लेते हैं। देख पाएंगे जब आपने वॉलेट यहाँ पे लिंक किया है तो आपको एक एडिट का ऑप्शन दिया गया है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जिन लोग यानी जो दोस्त भी यहाँ पे केवाईसी कर लेंगे किसके थ्रू, पासपोर्ट के थ्रू, वो तो अपना किस में ले जा पाएंगे, वो अपना सिंपल यहाँ पे कंप्लीट कर पाएंगे और अपना यहाँ पे एक्सचेंज का एड्रेस वगैरह और जो आपका यूआईडी होता है वो आप यहाँ पे दे पाएंगे। आपका तो हो गया, चलिए काम, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, किसी को भी। अब आते हैं जिनके पास नहीं है, तो देखिए मैंने आपको जो पिछला वीडियो प्रोवाइड किया था, मैंने आपको एक अपडेट प्रोवाइड किया था, उसमें यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें लिखा गया है नीचे, ये देखिए यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे लिखा गया है by the way don't worry hash K global does not work with your country. अगर आपके कंट्री में वर्क नहीं कर रहा है ये exchange for Other country we will suggest alternative claiming method, यानी आपको अल्टरनेटिव क्लेमिंग मेथड दिया जाएगा। आपको हो सकता है कि उसी जो आपका यहाँ पे माइनिंग ऐप है उसी में केवाईसी कराई जाए और उसी के थ्रू आपका क्या हो यहाँ पे क्लेम हो जाए, ठीक है। तो किसी को भी प्रॉब्लम नहीं है अभी इनका, क्योंकि ट्विटर अकाउंट भी यहाँ पे क्या हो चुका है आप सभी जानते हैं, बैन हो चुका है जैसे ही वो रीस्टोर होता है एक तरीके से। तो हम लोग यहाँ पे पोल यानी एक तरीके से यहाँ पे ट्वीट करेंगे, तो आपको सपोर्ट करना है तो ट्विटर पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। जो भी आगे का प्रोसेस होगा ये खुद ही यहाँ पे प्रोवाइड करेंगे। तो आप सभी भी कुछ ना कुछ यहाँ पे ज़रूर इनसे यहाँ पे चैट वगैरह कीजिए कि इंडिया में जो ये पासपोर्ट वगैरह है सारी कम्युनिटी के पास नहीं है। मैं दिखा देता हूँ इनकी जो असिस्टेंट है किसकी, जो हैश के एक्सचेंज है, ग्लोबल एक्सचेंज है, उनके साथ भी मेरी चैट हुई थी। देख सकते हैं मैंने इनसे एक यहाँ पे क्वेश्चन किया था। यहाँ पे मैंने कहा था Indian all community not available for passport for KYC, so please enable for ID card. तो इनकी तरफ से जो इनकी असिस्टेंट हैं एक तरीके से उनकी तरफ से यहाँ पे देखेंगे Mickey, thank you for your suggestion but currently only support passport. अगर आप ये सोचते हैं कि इनसे चैट करके आपका केवाईसी हो जाएगा तो ऐसा कुछ भी अवेलेबल नहीं है। यहाँ पे कहा गया कि अभी के लिए ओनली ओनली हमारा क्या यहाँ पे पासपोर्ट ही सपोर्ट कर रहा है। जिन दोस्तों के पास अभी पासपोर्ट नहीं है तो आप रजिस्टर वगैरह मत कीजिए, उसको छोड़ सकते हैं, एप्लीकेशन को इंस्टॉल मत कीजिए, ठीक है। आगे का जब अपडेट आएगा तो हम आपको आगे प्रोवाइड करेंगे। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स के थ्रू बताइए। चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.